गुड मॉर्निंग, सभी का स्वागत है C.L. CAREER ACADEMY में। आइए, मैं मणिभूषण मिश्रा आज हम पढ़ेंगे आज का Current Affairs। 2 नवंबर के Current Affairs के बारे में हम चर्चा करेंगे। पिछले दिनों के घटनाओं पर बनाए गए बेहतरीन प्रश्न जो आपका परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, इसको पढ़िए और साथ-साथ लिखिए। आज से एक नए रूप में हम Current Affairs लेकर आ रहे हैं जो कि फुल डिटेल एक्सप्लेनेशन आपके सामने होगा। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रकार की सभी घटनाएं, देश दुनिया की खबर जो आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, इसी में से होने वाले एग्जाम में प्रश्न आ रहे हैं। जो लगातार जो इसका अध्ययन कर रहे होंगे, लगातार जो पढ़ रहे होंगे, उनके प्रश्न इन्हीं परीक्षाओं में से आ रहे होंगे उनके लगातार तरीके से। तो चलिए आज के हम परीक्षा पर, आ, सॉरी, आज के जो है हम इस पर चर्चा करेंगे, Current Affairs पर चर्चा करेंगे। चलिए आज का हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के कार्यवाहक प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? कार्यवाहक प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के कार्यवाहक प्रमुख जो नियुक्त किया गया है संगीता वर्मा को। इसका सही जवाब हो जाएगा B. B is the right answer. B इसका सही जवाब है। कार्यवाहक 3 महीने के लिए या अगले जो है जो नया इसका अध्यक्ष जो नियुक्त होगा, नया प्रमुख नियुक्त होगा, तब तक के लिए संगीता वर्मा को बना दिया गया। और संगीता वर्मा जो है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग में ही क्या है, सदस्य हैं। इसको बोलते हैं शॉर्ट में सीसीआई कहा जाता है, competition commission of India. CCI की क्या है, ये सदस्य हैं और इनको कार्यवाहक प्रमुख नियुक्त किया गया है 3 महीने के लिए या अगले जब तक कि प्रमुख नियुक्त नहीं हो जाता। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं हम। संगीता वर्मा को भारत सरकार ने भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का कार्यवाहक चेयरपर्सन नियुक्त किया है, है ना, चेयरपर्सन नियुक्त किया है। यह नियुक्ति अशोक कुमार गुप्ता, है ना, जिनका कार्यकाल खत्म हो गया था, तो अशोक कुमार गुप्ता के पद छोड़ने के बाद हुई है। वर्मा वर्तमान में कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की सदस्य हैं। संगीता वर्मा की नियुक्ति 3 महीने के लिए की गई है या अगले जब तक कि कार्यवाहक प्रमुख, जब तक प्रमुख नियुक्त नहीं होता तब तक। अगर हम भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की बात करें, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें, जिसकी जो स्थापना हुई थी, सीसीआई की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 2003 को हुई थी। इसमें एक अध्यक्ष, 6 अन्य सदस्य होते हैं। इसका मुख्यालय कहाँ है? देखिए मुख्यालय याद रखिएगा नई दिल्ली में है। और ये क्यों बनाया गया, इसका उद्देश्य है प्रतिस्पर्धा का उपयोग करते हुए आर्थिक दक्षता को बढ़ावा देना। That is a very very most important. तो ध्यान रखिएगा सीसीआई इसको बोलते हैं। ये बात आप सभी लोग याद रखेंगे, परीक्षा में स्टैटिक जीके से संबंधित ये प्रश्न होंगे। तो चलिए ये सारी बातें आप याद रखिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। आज का हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना ने भारतीय नौसेना ने मोजाम्बिक और किस देश के साथ प्रथम त्रिपक्षीय अभ्यास में भाग लिया है? त्रिपक्षीय अभ्यास में भाग लिया है तंजानिया, केन्या, नाइजीरिया या इथियोपिया, ये चारों अफ्रीकी देश हैं। तो इसका सही जवाब होगा तंजानिया के साथ। भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया मिलकर एक त्रिपक्षीय अभ्यास करेंगे। कहां करेंगे? तंजानिया के दार एस सलाम में। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए यहां पे लिखा हुआ है। भारत, मोजाम्बिक, तंजानिया त्रिपक्षीय अभ्यास का पहला संस्करण 27 अक्टूबर से शुरू होगा। 27 अक्टूबर से शुरू होगा। इन तीन देशों का ध्यान रखेंगे, तीन देश हैं इसमें, तीन देश हैं, इसीलिए त्रिपक्षीय है। 2022, 27 अक्टूबर 2022 को तंजानिया के डार एस सलाम में होगा। कहां हो रहा है ये? डार एस सलाम में शुरू हुआ है। ये कौन सा है? नौसेना का है। ध्यान रखेंगे, ये अभ्यास जो है नौसेना का अभ्यास है। इसका प्रतिनिधित्व गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट, ये आईएनएस तरकस और एक चेतक नाम का हेलीकॉप्टर इसमें भाग लेगा और मार्कोस नाम का फाइटर प्लेन इसमें भाग लेंगे। तो भारत की तरफ से जो प्रतिनिधित्व करेंगे गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट, जो इसका जो है, अ, डिफेंस सिस्टम है, आईएनएस तरकस भाग लेगा जो हमारा वारशिप है, एक चेतक नाम का हेलीकॉप्टर और मार्कोस जो है फाइटर प्लेन इसमें भाग लेगा। इस अभ्यास का उद्देश्य क्या है? इस अभ्यास का उद्देश्य प्रशिक्षण और सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करने, अंतर संचालनीयता को बढ़ाने और समुद्री सहयोग को मजबूत करने के माध्यम से सामान्य खतरों को दूर करने के लिए क्षमता विकास शामिल है। तो इसके लिए किया जा रहा है। तो ये तीन पक्षों की एक नौसैनिक अभ्यास हुआ है तंजानिया के डार एस सलाम में। ये बात आप जरूर याद रखिएगा, तंजानिया के डार एस सलाम में। चलिए अगला प्रश्न देखिए, विश्व शहर दिवस 2022 कब मनाया गया है? विश्व शहर दिवस वर्ल्ड सिटीज डे बोला जाता है, वर्ल्ड, वर्ल्ड सिटीज डे। तो वर्ल्ड सिटीज डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड सिटी डे प्रतिवर्ष मनाया जाता है 31 अक्टूबर को। तो इसका सही जवाब हो गया बी, बी इसका सही जवाब हुआ विश्व शहर दिवस 2022 31 अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। याद रखेंगे, बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते रहते हैं एग्जाम में। विश्व शहर दिवस क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जा रहा है, तो इसके बारे में आपके पास पूरी एक्सप्लेनेशन है। विश्व शहर दिवस प्रतिवर्ष 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस के साथ, तो ये पर्यावरण नहीं होगा, विश्व पर्यावास है ना, विश्व पर्यावास।
विश्व पर्यावास दिवस के साथ एक अलग शहर में, हर साल एक अलग शहर में मनाया जाता है, है ना, मनाया जाता है। इस साल वैश्विक पर्यावास, इस साल वैश्विक पर्यावास और शहरी दिवस चीन के शंघाई में, कहां कहां मनाया जा रहा है? चीन के शंघाई में act local to go global, ये थीम है। इस बार का विश्व शहर दिवस का थीम क्या है? ध्यान रखेंगे, इस तरीके का प्रश्न खूब पूछे जाते हैं। विश्व शहर दिवस का theme act global to go global लिखा है, act local to go global theme के साथ मनाई जा रही है। 27 दिसंबर 2013 को संयुक्त राष्ट्र महासभा, जो संयुक्त राष्ट्र का एक अंग है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक प्रस्ताव के माध्यम से विश्व शहर दिवस की स्थापना की थी। तो that is a very very most important, ये सारी बातें आप याद रखिएगा। जो है विश्व शहर दिवस इकतीस अक्टूबर को थीम है act local to go global theme के साथ मनाया जा रहा है। 2013 से मनाया जा रहा है, ध्यान रखिएगा, महासभा ने इसके लिए प्रस्ताव पारित किया था। अगला प्रश्न, हाल ही में किसने ओडिशा के पुरी में भारत के दूसरे राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय, ध्यान रखना है ये बड़े बेहद महत्वपूर्ण है, राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, परीक्षा में इस तरीके के प्रश्न ही आते हैं, का उद्घाटन किया है? तो किसने किया है? तो हमारे शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। ये कौन है? शिक्षा मंत्री हैं, शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, शिक्षा मंत्री हैं, प्लस इनके पास एक और मंत्रालय कौशल विकास मंत्री भी हैं, कौशल विकास मंत्री भी हैं, कौशल विकास मंत्री और शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने उड़ीसा के पुरी में, पुरी में भारत के दूसरे, ये दूसरा है, इसके पहले एक बन चुका है, राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय का उद्घाटन किया है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं क्या है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने लोगों के बीच वेदों के ज्ञान का प्रसार करने के लिए राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय के शुरू किया है। धर्मेंद्र प्रधान ने लोगों के बीच क्या करने के लिए, वेदों के ज्ञान का प्रसार करने के लिए इस प्रकार के आदर्श वेद विद्यालय की स्थापना किया है। इस विद्यालय के पाठ्यक्रम में सभी चार वेद, हमारे वेद चार होते हैं, ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद शामिल हैं। इनमें चारों वेदों के, इसके पाठ्यक्रम में इन चारों वेदों को क्या किया गया, इनके अंश जो है शामिल किए गए हैं। इस विद्यालय में केवल वेद ही नहीं पढ़ाए जाएंगे, जो स्टूडेंट है उनको अपने मन से अन्य विषय चूज करने का भी विकल्प रहेगा उनके पास। इस विद्यालय में छात्रों को विज्ञान, अंग्रेजी, है ना, विज्ञान, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, कंप्यूटर, है ना, कंप्यूटर विज्ञान, कृषि विज्ञान को भी चुनने का पूरा अवसर मिलेगा। तो ये भी चुन सकते हैं वो।
और इसमें जो किस प्रकार से इसमें किस योग्यता के आधार पर होगा, तो देखो इस प्रवेश जो होगा, इसमें एडमिशन जो होगा वो वेद भूषण चौथी क्लास 9 के लिए होना चाहिए योग्यता, वेद भूषण पांचवी कक्षा 10 के लिए योग्यता होना चाहिए, वेद भूषण प्रथम बनाया गया है इसमें वो होगा कक्षा 11 के लिए, और वेद भूषण द्वितीय जो है यह कक्षा 12 के लिए योग्यता के आधार पर यह किया जाएगा। यह याद रखिएगा। पाठ्यक्रम इसका 2022-23 से शुरू होगा, जो कि यहां पे लिखा हुआ है। पाठ्यक्रम 2022-23 के शैक्षणिक वर्ष से शुरू होगा, है ना। That is a very very most important है। इसके अलावा अगर देखेंगे यहां पर, इसके अलावा अगर देखेंगे, एक तो ये चीजें हो गई। अगर आप इसके अलावा देखेंगे तो इसके अलावा उत्तराखंड के बद्रीनाथ, कर्नाटक के श्रृंगेरी, गुजरात के द्वारका और असम के गुवाहाटी में भी इस तरीके के विद्यालय खोले जाएंगे, देख लेना। इसके अलावा उत्तराखंड का जो बद्रीनाथ है वहां भी एक ऐसा ही स्कूल खोला जाएगा। कर्नाटक श्रृंगेरी में भी इस तरीके के स्कूल खोले जाएंगे, गुजरात के द्वारका में भी इस तरीके के स्कूल खोला जाएगा और आसाम के गुवाहाटी में 4 और जगहों पर भी इस तरीके के स्कूल खोले जाएंगे। अब देखिए ये तो आ, दूसरा था, है ना। तो पहला कौन है? पहला कौन है? उड़ीसा के पुरी में जो विद्यालय खुला है दूसरा है। पहला है महर्षि सांदीपनी राष्ट्रीय वेद विद्या प्रतिष्ठान, मध्य प्रदेश के उज्जैन में ऐसा पहला स्कूल है जहां पर वेदों के अध्ययन, उपनिषदों के अध्ययन और इस तरीके की शिक्षा इसमें दी जाती है। ध्यान रखिएगा ये पहला है उज्जैन में, पुरी में हो गया दूसरा, और 4 ये स्थापित किए गए, स्थापित किए जाएंगे। तो आप लोगों को याद रखना है, बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, और इसको आप लोग याद रखिएगा, इसको लिख लीजिएगा, इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं हम। आज का हमारा पांचवां प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस राज्य में स्थित मौमलूह गुहा, एक गुहा है मौमलूह गुहा के यूनेस्को ने पहली भारतीय भू विरासत साइट के रूप में मान्यता दी है। किसमें? भू विरासत साइट के रूप में मान्यता दी है। तो मौमलूह गुहा कहाँ है? गुफा जो है वो कहाँ है? तो ये है भारत के पूर्वोत्तर के राज्य मेघालय में। इसका क्या जवाब होगा? पूर्वोत्तर के राज्य मेघालय इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखेंगे Meghalaya is the right answer. That is a very very most important प्रश्न, आप लोग इसको याद रखिएगा, बड़ा ही महत्वपूर्ण है। चलिए इसके हम एक्सप्लेनेशन के बारे में देखते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन क्या है, इसकी व्याख्या देखेंगे। देखिए यूनेस्को, यूनाइटेड नेशन एजुकेशनल है ना, यूनाइटेड नेशन का educational scientific and cultural organisation है, है ना। यूनेस्को के सबसे बड़े वैज्ञानिक विरासत वैज्ञानिक संगठन में से एक international union of geological science, ये यूनेस्को का एक बहुत बड़ा वैज्ञानिक संगठन है, ने मेघालय के पूर्वी खासी हिल्स, मेघालय में गारो, खासी और जयंतिया की पहाड़ियां हैं, खासी जो है बीच में है, पूर्वी खासी हिल्स में स्थित मोमलूह गुहा। तो याद रखिएगा मोमलूह गुहा कहाँ है? जो खासी हिल है, खासी की पहाड़ियां जो है, खासी की पहाड़ियों के पूर्वी इलाके में ये गुफा है, है ना। गुफा पहले सौ, अब यूनेस्को के द्वारा सौ जो है भूवैज्ञानिक विरासत में शामिल किया जा रहा है, इसे साइट की पहचान की जा रही है, तो पहले सौ भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों में से एक के रूप में मान्यता मिल गया। यूनेस्को क्या कर रहा है, सौ पहले सौ भूवैज्ञानिक या भू विरासत की एक सूची तैयार कर रहा है, उसमें इस मोमलूह गुफा जो मेघालय में है को शामिल किया गया है, शामिल किया गया है, मान्यता दिया है। यह गुफा जो है सात दशमलव दो किलोमीटर की लंबाई में, इसकी लंबाई कितनी है? सात दशमलव दो किलोमीटर की लंबाई के साथ मोमलूह गुफा भारतीय उपमहाद्वीप की चौथे सबसे लंबी गुफा है, चौथी सबसे लंबी गुफा है। ये कितनी मीटर ऊंचाई पर है? तो इसकी ये लगे गुफा लगभग चार हजार पांच सौ तीन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, क्योंकि ये पहाड़ियों में है, तो पहाड़ियों में ऊपर है। ऊंचाई पर स्थित गुफा अपने स्टेलेगमाइट, भूमिगत जो जल होते हैं, भूमिगत जल के द्वारा स्टेलेगमाइट, स्टेलेगटाइट, है ना, इस तरीके की संरचनाएं बनती हैं भूमिगत जल के द्वारा। तो स्टेलेगमाइट संरचनाओं के लिए जानी जाती है। इसमें स्टेलेगमाइट संरचनाएं बिल्कुल अच्छे तरीके से होती हैं और इसमें देखने को मिलता है। तो आप याद रखिएगा, that is a very very most important है। चलिए अब इसमें आप देख लीजिए, अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान परिषद एक संगठन है जो कि इसमें इन्वॉल्व है। अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान परिषद, इसकी स्थापना चार जुलाई दो हज़ार अठारह को हुई थी। मुख्यालय जो है इसका पेरिस में है और अध्यक्ष पीटर ग्लेकमैन है। तो ये संस्था भी याद रखिएगा, इन संस्थाओं को पूछा जाता रहता है एग्जाम में, आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? आप लोगों को पता होगा भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस इकतीस अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ये हो जाएगा इकतीस अक्टूबर को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, है ना। राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के उपलक्ष्य में, उन्हीं के अवसर पर एकता दिवस के रूप में मनाए जाने की परंपरा शुरू हुई है। इसकी व्याख्या देखते हैं क्या है। राष्ट्रीय एकता दिवस हर साल देश के पहले गृह मंत्री, है ना, पहले गृह मंत्री भी और ये संचार मंत्री भी रहे थे। तो देश के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती, जो इनकी जयंती इकतीस अक्टूबर को आती है, के उपलक्ष्य में मनाया जाता है राष्ट्रीय एकता दिवस। और सरदार पटेल की इस बार जो है एक सौ सैंतालीसवीं जयंती मनाई गई है, वन फोर्टी सेवेंथ जो है ना इनकी जयंती मनाई गई है। सरदार पटेल को क्या बोला जाता है? लौह पुरुष कहा जाता है, आयरन मैन, लौह पुरुष के रूप में भी जाना जाता है। राष्ट्रीय एकता दिवस हमारे देश की एकता, अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने की दिशा में एक अवसर प्रदान करता है। राष्ट्रीय एकता दिवस जो है देश की एकता, अखंडता को बनाए रखने में एक अवसर प्रदान करता है। इसका उद्देश्य देश की एकता का उत्थान करना, भारतीय इतिहास में सरदार वल्लभ भाई पटेल के योगदान को क्या करना, जानने और उनके योगदान के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए यह मनाया जाता है। राष्ट्रीय एकता दिवस भारत सरकार द्वारा 2014 में सरदार पटेल की जयंती पर भारत को एकजुट रखने में उनके असाधारण कार्य के लिए शुरू किया गया है, है ना। कब से शुरू किया गया? 2014 से। पहले राष्ट्रीय एकता दिवस का उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किया था। कब? 2014 में नई दिल्ली में। कहां हुआ था? नई दिल्ली में हुआ था। और उस समय कार्यक्रम हुआ था रन फॉर यूनिटी। क्या किया गया था? देखो, रन फॉर यूनिटी कार्यक्रम के द्वारा शुरू किया गया था। तो नरेंद्र मोदी ने पहली बार 2014 में नई दिल्ली में रन फॉर यूनिटी एक कार्यक्रम आयोजित किया गया और उसी के साथ ये 2014 से लगातार मनाया जा रहा है, 2014 से, है ना। गुजरात के नर्मदा जिले के केवड़िया में 2018 में स्टैचू ऑफ यूनिटी, जो दुनिया की सबसे ऊंची स्टैचू है, सबसे ऊंची मूर्ति है, जिसकी ऊंचाई 182 मीटर है, के रूप में दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा बनी है, उसका उद्घाटन हो गया है। सरदार पटेल का जन्म 31 अक्टूबर 1875 को में गुजरात के नादियाड़ में हुआ था। गुजरात के नादियाड़ में हुआ था। तो ये सारे इंफॉर्मेशन आप लोग याद रखिएगा, जो आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होगा। ये सभी लोग इसको लिख लीजिए, बेहद महत्वपूर्ण है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो है भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में बड़ा ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है, है ना। बारदोली सत्याग्रह जो 1928 में हुआ था, इन्हीं के नेतृत्व में गुजरात में हुआ था, गुजरात के बारदोली में, जहां पर महिलाओं ने, बारदोली के महिलाओं ने सरदार की उपाधि दी थी वल्लभ भाई पटेल को, याद रखिएगा, है ना, महत्वपूर्ण प्रश्न है। और 1931 के 1931 के कराची अधिवेशन, जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1931 का कराची, उसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ही की थी। चलिए अगला प्रश्न देखें। फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप 2022 अभी हाल ही में भारत में संपन्न हुआ है। तो फीफा अंडर 17 है, अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप 2022 किसने जीता है? तो यह जीत लिया है स्पेन ने जीता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ए, यह स्पेन के द्वारा जीता गया है। महिला है ना फुटबॉल विश्व कप जो फीफा ने करवाया, स्पेन ने जीत लिया, स्पेन। अब इसका देखिए हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं इसका क्या होगा। आप देखेंगे स्पेन ने पहली बार फाइनल में पहुंची कोलंबिया। कोलंबिया एक दक्षिण अमेरिकी देश है, फाइनल में पहुंची कोलंबिया के खिलाफ अंडर 17 महिला विश्व कप जीत लिया। मतलब स्पेन ने कोलंबिया को हराकर विश्व कप जीत लिया और जीता है एक जीरो से। फाइनल मैच में स्पेन और कोलंबिया के बीच कहां हुआ था? Patil sport stadium, Patil sports stadium में खेला गया, जिसमें स्पेन ने एक जीरो से जीत दर्ज की और कोलंबिया को हरा दिया। इस साल फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का मेजबान भारत जो है, भारत इस बार मेजबान कहां, किसने कहां हुआ था? तो भारत इस साल फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का मेजबान था। दुर्भाग्य से टीम इंडिया तीन मैच हारने के बाद बाहर हो गई और चूंकि ये क्वालिफाई नहीं करती, जिस देश में होता है उस देश की टीम ऑटोमेटिक उसमें खेलती है, मेजबान टीम जरूर खेलती है, उस रूल के अनुसार ये खेली थी। फीफा अंडर 17 जो फुटबॉल का विश्व कप था 2022 11 अक्टूबर से कब से शुरू हुआ? 11 अक्टूबर को उड़ीसा के कलिंगा स्टेडियम में शुरू हुआ। कहां से शुरू हुआ? 11 अक्टूबर को कलिंगा स्टेडियम में शुरू हुआ और फाइनल मैच 30 अक्टूबर को कहां हुआ? पाटिल स्टेडियम में हुआ, पाटिल स्पोर्ट स्टेडियम में अंत हो गया। तो ध्यान रखिएगा उड़ीसा में हुआ था, उड़ीसा कलिंगा से शुरू हुआ और 30 अक्टूबर को फाइनल खेला गया, यह भी याद रखिएगा, है ना। चलिए अब फीफा के बारे में जान लेते हैं। एक बार आप फीफा के बारे में जान लेंगे। फीफा यहां पे लिखा हुआ, फीफा की स्थापना 21 मई 1904 में हुआ था। फीफा की स्थापना कब हुई? फीफा की स्थापना 21 मई 1904 को। मुख्यालय ज्यूरिख में है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में आता है। इसके सदस्यों की संख्या 211 और फीफा के अध्यक्ष गियानी इन्फेंटिनो है, याद रखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न होगा, अक्सर इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते रहते हैं। चलिए अगला प्रश्न होगा, हाल ही में राजेश रंजन को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? किसको? राजेश रंजन को। किस देश में, किस देश में किया गया है? तो राजेश रंजन को ये किया गया है आइवरी कोस्ट में। इसका उत्तर हो जाएगा डी, आइवरी कोस्ट में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। ये अभी बोत्सवाना में भारत के उच्चायुक्त हैं, है ना। अब इनको आइवरी कोस्ट में पोस्ट कर दिया गया। आइवरी कोस्ट में भारत के राजदूत होंगे, तो ये ध्यान रखिएगा कौन होंगे? राजेश रंजन आइवरी कोस्ट में अगले राजदूत। एक्सप्लेनेशन देख लीजिए इसका, ये आपके सामने इसका एक्सप्लेनेशन है। भारतीय विदेश सेवा इंडियन फॉरेन सर्विस के है ना अधिकारी डॉक्टर राजेश रंजन को पश्चिमी अफ्रीकी देश Ivory Coast, Ivory Coast Africa के पश्चिमी तरफ पड़ता है, रंजन को पश्चिमी अफ्रीकी देश आइवरी कोस्ट या इसको बोलता था कोटे डी आइवरी, में राजदूत के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। ध्यान रखिएगा, राजेश रंजन वर्तमान में बोत्सवाना में भारत के उच्चायुक्त के रूप में, बोत्सवाना गणराज्य में भारत के उच्चायुक्त के रूप में क्या का के रूप में तैनात हैं। अब उनको आइवरी कोस्ट में कर दिया गया। आइवरी कोस्ट, इसकी राजधानी कहाँ है? यामोसुक्रो होता है, यामोसुक्रो। प्रधानमंत्री पैट्रिक अची, राष्ट्रपति अलासेन ओटारा, मुद्रा यहाँ की फ्रैंक है और यह अफ्रीकी महाद्वीप का देश है। अफ्रीकी महाद्वीप में पश्चिम की तरफ पड़ता है। तो ध्यान रखेंगे, बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, राजदूतों से प्रश्न पूछे जाते रहते हैं, तो आप इसको याद कर लीजिएगा, राजदूतों से जो प्रश्न होगा। अगले प्रश्न पर आइए, किस राज्य सरकार की योजना लक्ष्मी भंडार को, कौन सी, किस राज्य सरकार की योजना लक्ष्मी भंडार को महिला एवं बाल विकास श्रेणी में, महिला चाइल्ड एंड, है ना, फीमेल एंड चाइल्ड डेवलपमेंट श्रेणी में प्रतिष्ठित स्कॉच पुरस्कार जीता है। बहुत ही प्रतिष्ठित पुरस्कार होता है स्कॉच पुरस्कार, है ना, पुरस्कार मिला है। तो किस राज्य की सरकार को धन लक्ष्मी योजना के लिए मिला है? तो यह हो जाएगा पश्चिम बंगाल। धन लक्ष्मी योजना पश्चिम बंगाल की सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। याद रखिएगा, इसका उत्तर हो जाएगा डी। तो पश्चिम बंगाल की सरकार को धन लक्ष्मी योजना के लिए स्कॉच पुरस्कार मिला है महिला और बाल विकास की श्रेणी में। चलें तो हम देखते हैं अगला प्रश्न, इसका एक्सप्लेन, एक्सप्लेन देखते हैं। पश्चिम बंगाल की सरकार की ओर से अगस्त 2021 में इस योजना को शुरू किया गया था। कब शुरू किया गया था? अगस्त 2021 में इस योजना को शुरू किया गया था। और इस योजना को महिला सशक्तिकरण के रूप में देखा जा रहा है, जो घर की सबसे महिला मुखिया को क्या किया जाता है, उनको <coughs> अनुदान दिया जाता है। महिला मुखिया को क्या दिया जाता है? अनुदान दिया जाता है। तो इसमें रूल यह है कि जो सामान्य वर्ग की महिला है उसको प्रति महीने 500 रुपए और अनुसूचित जाति और जनजाति वर्ग की जो महिलाएं हैं उनको प्रति महीने 1000 रुपए अनुदान के रूप में मिलेगा, जो कि यहां पे लिखा हुआ है सामान्य वर्ग की महिला के लिए 500 तथा अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग के महिला के लिए 1000 रुपए प्रति माह दिया जाएगा यह अनुदान के रूप में। इस साल मई में पश्चिम बंगाल ने शिक्षा में प्रतिष्ठित star of governance Skoch award भी जीता था। मई में इन्होंने शिक्षा क्षेत्र में ये सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड भी पश्चिम बंगाल की सरकार ने जीता था और इस तरीके का अवार्ड कई बार जीत चुकी है। 2003 में स्थापित स्कॉच अवार्ड, स्कॉच अवार्ड कब से शुरू हुए हैं? 2003 से शुरू हुए। इनका उद्देश्य क्या है भाई? स्कॉच अवार्ड का उद्देश्य क्या है? तो उन लोगों, परियोजनाओं और संस्थाओं को मान्यता देना जो भारत में या भारत को एक बेहतर राष्ट्र बनाने में के लिए अतिरिक्त प्रयास करते हैं। बनाने में क्या करते हैं? एक अतिरिक्त प्रयास करते हैं।
स्कॉच पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? तो देखेंगे स्कॉच पुरस्कार शासन के लिए, समावेशी विकास के लिए, प्रौद्योगिकी प्रबंधन में, कारपोरेट नेतृत्व के मामले में, नागरिक सेवाओं के वितरण में, डिस्ट्रीब्यूशन में, क्षमता निर्माण और अन्य के बीच सशक्तिकरण के लिए दिया जाता है। इसी के लिए स्कॉच पुरस्कार दिया जाता है, जिसकी शुरुआत 2003 में हुई थी। That is a very very most important प्रश्न है। तो चलिए ये पूरी बातें आप याद कर लीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। हाल ही में ब्राजील के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? ब्राजील के नए राष्ट्रपति, अभी तक ब्राजील के जो राष्ट्रपति थे वो थे जायरे बोल्सोनारो। अब जायरे बोल्सोनारो को है ना लूला डी सिल्वा ने पराजित कर दिया और ब्राजील के नए राष्ट्रपति बन गए लूला डी सिल्वा। कौन बन गया? इसका ऑप्शन हो जाएगा सही ए, लूला डी सिल्वा बन गए हैं ब्राजील के नए राष्ट्रपति। तो न्यू राष्ट्रपति ब्राजील के नए राष्ट्रपति बन गए लूला डी सिल्वा, है ना। ज-, अब जायरे बोल्सोनारो का स्थान लेंगे। जायरे बोल्सोनारो क्या हो गए? पराजित हो गए। तो चलिए इसका आ, कुछ इनके बारे में देखते हैं। जायरे बोल्सोनारो और लीला डू सिल्वा, आ, लीला लूला do Silva, Lula da Silva दक्षिणपंथी विचारधारा रखने वाले मौजूदा राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो, जायर बोल्सोनारो जो है वो दक्षिणपंथी विचारधारा के थे, को हराकर वामपंथी विचारधारा के लूला डी सिल्वा ने जीत हासिल कर ली और ब्राजील के नए राष्ट्रपति बन गए। 77 वर्षीय लूला डी सिल्वा वामपंथी विचारधारा रखते हैं और जायरे बोल्सोनारो दक्षिणपंथी विचारधारा रखते हैं। ब्राजील के तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं लूला डी सिल्वा। ये जो राष्ट्रपति बने इसके पहले दो बार पहले पूर्व में बन चुके हैं, अभी तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं। अगर हम ब्राजील की बात करें तो ब्राजील एक दक्षिण अमेरिकी देश है और दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश, दक्षिण अमेरिका का, दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है, सबसे बड़ा देश है। और <coughs> ब्राजील में ही अमेजन नदी बहती है, दुनिया की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी बहती है। ब्राजील में ही अमेजन नदी बहती है, तो ये ब्राजील से ध्यान रखेंगे। दक्षिण अमेरिकी इसकी राजधानी है ब्राजीलिया, है ना, और इसकी मुद्रा ब्राजीलियाई रियाल है, ब्राजीलियाई रियाल है, ठीक है ना। तो ये बात याद रखेंगे। रूस, कनाडा, अमेरिका, चीन, इन चार बड़े देशों के बाद दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा देश है। <coughs> पांचवां सबसे बड़ा देश है दुनिया में, सबसे बड़ा देश है। रूस, कनाडा, अमेरिका और चीन के बाद पांचवां सबसे बड़ा देश दुनिया में कौन सा है? ब्राजील है। That is a very very most important. Bharat से दो गुना क्षेत्रफल है इसका, तो ये आप ध्यान रखिएगा ब्राजील के बारे में, है ना। चलिए आज के लिए इतना ही।
इन सभी प्रश्नों को लिख लीजिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है, परीक्षा में इसी तरीके की आएगी। इसकी पूरी जो है डिटेल एक्सप्लेनेशन अब आपको इस तरीके से मिलेगा। चलिए आज के लिए इतना ही। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। इसको लाइक और शेयर जरूर करिए। चलिए कल फिर मिलते हैं इसी तरीके के वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।